नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योकिता, स्वागत करती हूँ आपका हमारी चैनल बोल्ट स्काई में हम में से ज़्यादर तर लोगों को यही लगता है कि चावल केवल पेट भरने के लिए ही खाया जाता है स्वास्ता की लिहाज से यह कुछ खास फायदेर्मन नहीं है कई लोग तो यह सोचकर भी चावल खाने से परहिस करते हैं कि चावल खाने से उनका पेट बाहर आ जाएगा भारतिये खाने का एक प्रमुक तत्व होने के बावजूद चावल के स्वास्ते वर्दग फायदे अंधेखे ही है हमारे घरों में चावल बनता तो हर रोज है लेकिन केवल इसलिए कि आहार का हिस्सा है कम ही लोग होते हैं जो बतौर हिल्दी फूर्ड इसे बनाना और खाना पसंद करते हैं तो चलिए आपको बताते हैं आज के इस वीडियो में कि खाली पेट चावल खाने से आपको क्या फायदे होते हैं चावल में अच्छी मात्रा में कार्भो हाइट्रेट होता है जो कि शरीर को उर्जा देने का काम करता है इस उरुजा की जरुवत शरीर के हर भाग को होती है मस्तिष्क इसी उर्जा से शरीर का संचालन करता है खाली पेट चावल खाने से आप पूरा दिन energetic महसूस करते है आपके शरीर में उरजा बानी रहती है इसलिए आप नाश्ते में खाली पेट चावल खा सकते हैं चावल खाना स्वास्ते के लिए बहुत फायदे मन्द है इसमें ना तो हानिकारक फैट होता है ना कोलेस्टरॉल और ना ही सोडियम ये एक बैलेंस डाइट है ये जानना बहुत जरूरी है कि अगर कोई खादे प्रदार बेना किसी नुकसान के फायदा कर रहा है तो उसे बहतर कुछ भी नहीं है चावल में सोडियम की मातरा नाक के बराबर होती है ऐसे में ये उन लोगों के लिए सबसे अच्छा है जिने हाई ब्लड प्रेशर और हाईपर टेंशन की समस्या है होल ग्रेन राइस जैसे ब्राउन राइस में भरपूर मातरा में फाइबर होता है चावल में पाया जाने वाला ये फाइबर बहुत प्रकार के कैंसर की रोगठाम और उनसे बचाव के लिए इस्तिमाल किया जाता है कई शोध करताओं का मानना है कि चावल में मौझूद ये तत्व कैंसर कोशिकाओं को विक्सित नहीं होने देते हैं चावल के मान्ड को ब्यूटी प्रोडक्ट के तौर पर भी इस्तिमाल किया जाता है ये तवचा संबंदी कहीं तरह की बिमारियों में फायदे मन्द है इसमें मौझूद एंटी ओक्सिडेंट गुड जुरियों को आने से रोकता है और ढलती उम्र के प्रभाव को दूर रगता है अगर आप खाली बेट चावल खाते हैं तो इससे आपकी स्किन भी ग्लोइंग रहेगी तो दोस्तों मारे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको अमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आपको अमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक एंग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले